जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी? I hope आप बिल्कुल बढ़िया होंगे। मैं Arjun Singh Rathore welcome करता हूं गाइज आपका आज के सेशन में। आज का जो हमारा सेशन है गाइज वो है वोकेबलरी का session, build a strong foundation. इससे पहले हमने जो कल एक सेशन किया था वो न्यू पैटर्न पैसेज रिलेटेड था और <clears throat> I hope आपको अच्छे से समझ आया होगा। आज हम वोकेबलरी के अंदर देखते हैं, आज हमारा I think sixteen session है, मतलब सोलवा सेशन है हमारा। तो चलिए गाइज स्टार्ट करता हूँ आज के सेशन को बिना टाइम वेस्ट किए हुए। तो सबसे पहली चीज, हमारे जो वोकेबलरी के सेशंस होते हैं उनके अंदर आपको मैं हमेशा दो वर्ड करवाता हूं, दोनों वर्ड की ट्रिक्स बताता हूं, दोनों वर्ड के हिंदी और इंग्लिश मीन बताता हूं, दोनों वर्ड के पार्ट ऑफ स्पीच, दोनों वर्ड के सिनोनिम्स, उनके पार्ट ऑफ स्पीच, उनको सेंटेंस में यूज देखेंगे और साथ ही साथ एडिटोरियल में वो किस तरह से यूज किए जाते हैं वो सारी चीजें हम इसके अंदर देखने वाले हैं। तो गाइज आज आप लोगों के सामने जो दो वर्ड है उनमें पहला वर्ड है आपके सामने मेलो। कौन सा वर्ड है पहला? मेलो वर्ड है गाइज आपके सामने, ठीक है। तो चलिए मेलो वर्ड जो है इसको याद करने का एक आपको छोटा सा एक ट्रिक बता देता हूं कि अगर मान लीजिए इस वर्ड को हम थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन बेस अगर देखें तो ये किसकी तरह लगता है हमारे को? हेलो। किसकी तरह लगता है? हेलो, ठीक है। मतलब एक बार बोलकर देखिए कि अगर मैं कहता हूं मेलो हेलो, ठीक है, तो इससे क्या पता लगता है कि हम अक्सर उसी इंसान से हाय हेलो करना पसंद करते हैं जो इंसान अपने स्वभाव में थोड़ा नर्म होता है, जिससे बात करने में आपको मजा आए, ठीक है, जिसके अंदर थोड़ी मैच्योरिटी हो। आप अक्सर उस इंसान से हेलो करना पसंद नहीं करते जो हमेशा गुस्से में रहता हो, लड़ाई के लिए तैयार रहता हो। ऐसे इंसान से हम कभी भी हेलो करना पसंद नहीं करते। तो अक्सर हम हेलो किससे करते हैं? जो इंसान कैसा होता है, मेलो होता है। इसको याद करने का ट्रिक है ये कि हेलो किससे किया जाएगा, जो कैसा होगा आपके मेलो होगा। मतलब हिंदी में इसको हम कहते हैं मधुर। हिंदी वाले वर्ड्स देख लीजिए पहले। और मृदु स्वभाव के लिए हम किसका यूज करते हैं गाइज? आपके मेलो वर्ड का यूज किया जाता है। आ रही है बात समझ में? ठीक है। पार्ट ऑफ स्पीच के अंदर ये आपके निकल कर आता है एडजेक्टिव, क्योंकि ये हमेशा किसी ना किसी चीज की क्वालिटी के तौर पर आपके यूज किया जाएगा। तो पार्ट ऑफ स्पीच में ये आपके निकल कर आता है गाइज एक एडजेक्टिव। क्लियर। और <clears throat> इंग्लिश के अंदर इसको कहा जाता है आपके टेम्पर्ड बाय मैच्योरिटी और एक्सपीरियंस। किसी भी चीज को अनुभव के आधार पर या मैच्योरिटी के आधार पर अगर आप टेम्पर्ड करते हो तो गाइज उसे कहा जाता है आपके मेलो। क्या कहा जाता है उसे? आपके मेलो कहा जाता है। तो मेलो वर्ड को याद रखने का तरीका वापस से रिवाइज करिए एक बार, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं कि मेलो किससे रिलेट कर रहा है, थोड़ा हेलो से। और अक्सर हम हेलो उससे करना पसंद करते हैं जो थोड़ा मृदु होता है, मधुर होता है, सरल होता है, ऐसे स्वभाव वाले इंसान से। पार्ट ऑफ स्पीच में एक ये एडजेक्टिव होता है, इंग्लिश में इसका मीन होता है टेम्पर्ड बाय, ये स्पेलिंग सही लिख देता हूं मैं, मैच्योरिटी और एक्सपीरियंस को क्या कहा जाता है गाइज? आपके मेलो कहते हैं। तो I hope आपको मेलो वर्ड समझ आ गया होगा, डन कीजिएगा। तो चलिए अब इसके हम सिनोनिम्स देखते हैं गाइज, इसके क्या-क्या सिनोनिम्स होते हैं। तो सबसे पहला mellow word part of speech में क्या निकल कर आ रहा है? एक आपके एडजेक्टिव निकल कर आ रहा है, ठीक है। हिंदी में इसका मीन क्या हुआ आपके? मधुर, मृदु, ठीक है, स्वभाव के तौर पर, सरल स्वभाव के तौर पर। इंग्लिश में इसको याद रखना है आपको, maturity by sorry tempered by maturity और एक्सपीरियंस के तौर पर यूज लिया जाता है। जब ये एडजेक्टिव है तो ऑलमोस्ट इसके जितने भी पार्ट ऑफ स्पीच होंगे वो भी एडजेक्टिव निकल कर आएंगे, कुछ नाउन भी होगा, कोई वर्ब भी होगा। तो सबसे पहला हम देखते हैं गाइज वर्ड है नेक्टेरियस। नेक्टेरियस वर्ड जो होता है ये पार्ट ऑफ स्पीच में क्या निकल कर आता है आपके? एक एडजेक्टिव होता है। नेक्टेरियस वर्ड क्या होता है? पार्ट ऑफ स्पीच में एक एडजेक्टिव होता है। इसका सेम मीन होता है, मेलो के डायरेक्टली सिनोनिम के तौर पर ये काउंट होता है। इसी तरह से अगला वर्ड होता है गाइज हमारा क्लेमेंट। ये भी पार्ट ऑफ स्पीच में क्या निकल कर आता है आपके? एक एडजेक्टिव होता है। और क्लेमेंट वर्ड जो होता है इसका भी आपके सेम मीन निकल कर आता है, ठीक है। इसी तरह से एक वर्ड होता है गाइज आपके माइल्डनेस। माइल्ड आप जानते हो, कोई चीज अगर नरम पड़ जाए तो उसे क्या कहा जाता है? माइल्ड कहते हैं। पार्ट ऑफ स्पीच में ये क्या निकल कर आता है आपके? एक नाउन होता है। हिंदी मीन इसका वही सेम रहता है, मधुर, मृदु और सरल के तौर पर यूज लिया जाता है, टेम्पर्ड बाय मैच्योरिटी और एक्सपीरियंस के तौर पर यूज लेते हैं। इसी तरह से एक वर्ड होता है गाइज आपके फ्रेटरनाइज। फ्रेटरनाइज वर्ड जो होता है ये पार्ट ऑफ स्पीच में एक वर्ब निकल कर आता है। इसका मीन भी आपके सेम निकलता है, जो कि किसके तौर पर यूज लिया जाता है आपके? मेलो के तौर पर। और एक बहुत ही शानदार वर्ड है, बहुत बार एग्जाम में देखने को मिला है, बहुत बार एडिटोरियल के अंदर आता है ये वर्ड। वर्ड है एफेबल। एफेबल वर्ड जो होता है ये पार्ट ऑफ स्पीच में एक एडजेक्टिव निकल कर आता है और इसका मीन आपके सेम किसके तौर पर यूज लिया जाता है? मेलो वर्ड के तौर पर आपके इसका यूज किया जाता है। तो गाइज ये मेलो वर्ड जो होता है इसके टोटली पांच सिनोनिम्स होते हैं आपके, कौन कौन से? नेक्टेरियस, क्लेमेंट, माइल्डनेस, फ्रेटरनाइज और एफेबल। और पांचों का मीन जो है वो मधुर स्वभाव के तौर पर आपके यूज लिया जाता है। तो अगर आपको समझ आया हो तो डन कीजिएगा। चलिए ठीक है। और आज जो हमारा मॉर्निंग का सेशन था, ठीक है, वो थोड़ा कोई टेक्निकल प्रॉब्लम हो गई थी, इस कारण से 10 बजे वाला जो सेशन है वो हो नहीं पाया था। क्लियर? ये उसी के बिहाफ पर ये वाला सेशन है आपके सेम सेशन है, ठीक है। और कल जो है हम कुछ ग्रामर सॉरी प्रैक्टिस से रिलेटेड कुछ ना कुछ नया करेंगे। तो अब हमारा इसी तरह चलेगा, एक दिन वोकैब और एक दिन होगा प्रैक्टिस पैटर्न पे कुछ ना कुछ आपके सामने लेकर आता रहूंगा। चलिए गाइस अगला वर्ड देखते हैं अब हम।
वर्ड है आपके सामने परस्पिक्यूअस, ठीक है। परस्पिक्यूअस वर्ड जो है इसको एक याद करने का एक ट्रिक बताता हूं, और साथ ही साथ ये वर्ड आपको गारंटी के साथ है, एडिटोरियल जब भी पढ़ते होंगे इसमें ये वर्ड जनरली देखने को मिलता है। इसको इस तरह से याद रखो, ये क्या हो रहा है एक तरह से पर्स, वॉलेट जिसको हम कहते हैं, ठीक है। ये क्या निकल कर आ रहा है, पिक, मतलब पिक्चर जिसको हम कहते हैं, फोटो वगैरह। और ये क्या निकल कर आ रहा है, अस, मतलब हमने। देखिए हम सबने मिलकर क्या, इसको याद रखने का तरीका ये, पर्स पिक अस, मतलब पर्स की पिक हमने ली सबने मिलकर। इससे ये पता लगता है कि जनरली जब किसी इंसान को अगर एक फोटो क्लिक करने के लिए बोलूं, बहुत दूर है और उसको मैं बोलूं यार फोटो क्लिक कर, तो वो अकेला गलती कर सकता है। लेकिन जब हम सबने मिलकर इस पर्स की पिक ली, इसकी पिक्चर ली, तो उससे पता लगा कि उसकी पिक कैसी आई, बिल्कुल गाइस आपके स्पष्ट आई। कैसी आई पर्स की पिक, एकदम स्पष्ट पिक आई आपके, तो उसे क्या बोला जाएगा आपके, परस्पिक्यूअस बोला जाता है, ठीक है। और पार्ट ऑफ स्पीच में एंड में OUS आ रहा है तो ये क्या निकल कर आता है गाइस आपके, एक एडजेक्टिव निकल कर आता है। पार्ट ऑफ स्पीच में क्या निकल कर आएगा आपके, एक एडजेक्टिव निकल कर आएगा। और अगर इंग्लिश में इसको मैं बोलूं तो किसी भी चीज को अगर क्लियरली एक्सप्रेस किया जाता है, ठीक है, तो उसे क्या बोला जाता है आपके, परस्पिक्यूअस बोला जाता है। साथ ही साथ ऑब्वियस आपने सुना होगा, इसके लिए एक नॉर्मल वर्ड होता है ऑब्वियस, जो भी एक पार्ट ऑफ स्पीच में एक एडजेक्टिव होता है जिसका हिंदी मीन क्या निकल कर आता है आपके, स्पष्ट के तौर पर आपके निकल कर आएगा, ठीक है। तो याद रखने का तरीका क्या है, पर्स पिक अस, पर्स की पिक हम सबने मिलकर ली तो वो पिक कैसी आई, बिल्कुल ब्लर नहीं हुई, एकदम स्पष्ट आई है, मतलब जो चीज उसमें दिखाना चाह रहे हैं वो बिल्कुल अच्छे से एक्सप्रेस हो पा रही है। ऑब्वियस है, पार्ट ऑफ स्पीच में क्या निकल कर आ रहा है, एडजेक्टिव। समझ आए तो डन कीजिए, डाउट हो तो पूछिएगा। हम्म, तो चलिए गाइज इसके सिनोनिम्स देखते हैं हम। तो ऑब्वियसली सी बात है, जब ये खुद अपने आप में एक पार्ट ऑफ स्पीच में एक एडजेक्टिव निकल कर आ रहा है, और आप बहुत अच्छे से जानते हो कि अगर किसी वर्ड के एंड में OUS आता है, वो वर्ड अपने आप में क्या होता है, एडजेक्टिव होता है, ठीक है। इंग्लिश में इसका मीन याद रखना है, क्लियरली एक्सप्रेस्ड और ऑब्वियस के सेंस के अंदर यूज लिया जाता है। हिंदी के अंदर इसका मीन होता है स्पष्ट होता है बिल्कुल, ठीक है। चलिए इसके सिनोनिम्स देखते हैं गाइस। सबसे पहला जो सिनोनिम है इसका वो है एक्सप्लिसिटली। क्लियर, एक्सप्लिसिटली जो वर्ड होता है ये पार्ट ऑफ स्पीच के अंदर आपके एक एडजेक्टिव होता है और इसका मीन भी सेम होता है, आपके ऑब्वियस के सेंस के अंदर यूज लिया जाता है। एक वर्ड होता है गाइस आपके क्रिस्पली, ये भी पार्ट ऑफ स्पीच के अंदर क्या होता है आपके एक एडजेक्टिव के तौर पर यूज लिया जाता है और इसका सेम मीन होता है आपके, जो कि क्या है गाइस आपके पर्सपिक्यूअस के तौर पर, स्पष्ट के तौर पर इसका यूज आपके किया जाता है। अरे ये बात समझ। इसी तरह से एक वर्ड होता है गाइज आपके एविडेंट। एविडेंट आप जानते हो कोई भी चीज स्पष्ट होती है तो डायरेक्टली एक नॉर्मल वर्ड भी है, वैसे भी एविडेंट वर्ड जो होता है स्पष्टता के तौर पर यूज लिया जाता है। और ये भी पार्ट ऑफ स्पीच में क्या निकल कर आता है, एक आपके एडजेक्टिव के तौर पर हम इस वर्ड का यूज करते हैं, ठीक है। इसी तरह से एक होता है परसेप्टिबल। परसेप्टिबल वर्ड जो होता है, ये वर्ड भी पार्ट ऑफ स्पीच में एक एडजेक्टिव होता है और इसका मीन भी क्या निकल कर आता है आपके ऑब्वियस के सेंस के अंदर यूज लिया जाता है। इसी तरह से एक वर्ड होता है ब्लेटेंट। ब्लेटेंट वर्ड भी एक पार्ट ऑफ स्पीच में एडजेक्टिव है। साथ ही साथ ये वर्ड के बारे में मैं आपको नॉलेज देना चाहूंगा। इसका एक मतलब तो होता है ऑब्वियस के सेंस के अंदर या कोई भी चीज क्लियरली एक्सप्रेस की जाती है उसके तौर पर। इसका अनदर मीन होता है गाइस, एक नेगेटिव सेंस के अंदर भी यूज लिया जाता है, ओपनली के सेंस में यूज लेते हैं, जिसको हिंदी में हम कहते हैं खुल्लम खुल्ला, ठीक है। जिस चीज के अंदर शर्मिंदगी नहीं होती है, ठीक है, उसे क्या बोला जाता है आपके ब्लेटेंट वर्ड यूज लिया जाता है। या कभी-कभी किसी चीज की क्वालिटी के तौर पर अगर जबरदस्त हम बोले तो हम क्या कह सकते हैं उसको ब्लेटेंट वर्ड के तौर पर इसको यूज लेते हैं। इसी तरह से एक वर्ड होता है गाइस आपके नेक्ड। नेक्ड जो होता है ये पार्ट ऑफ स्पीच में एक एडजेक्टिव होता है, ध्यान रखना present, uh, sorry past participle adjective है ये। और जब ये पास्ट पार्टिसिपल एडजेक्टिव बनाता है तो इसका यूज क्या लिया जाता है आपके ऑब्वियस के सेंस में लेते हैं। अगर ये एडजेक्टिव नहीं बना रहा सिर्फ नेक होता है तो आप जानते हो कोई भी चीज बेयर के सेंस के अंदर, हिंदी में इसको कहते हैं नग्गा, ठीक है, विदाउट क्लोथ्स के तौर पर नेक वर्ड का यूज किया जाता है जब ये नाउन बनता है और इसमें डी का यूज नहीं करते, ओनली एन ए के ई। लेकिन अगर एन ए के ई डी हो गया तो ये पास्ट पार्टिसिपल एडजेक्टिव के तौर पर, स्पष्टता के तौर पर ये यूज किया जाता है। समझ आया तो डन कीजिए, और डाउट हो तो पूछिएगा किसी भी तरह से। डाउट्स आप कमेंट बॉक्स के अंदर लिख सकते हैं अपने जो भी डाउट है। और जल्दी से दो मिनट के अंदर आप ये जितना भी अभी आपने पढ़ा है इसके सिनोनिम्स जो है वो लाइव चैट के अंदर आप अपना सिनोनिम्स जो है सारे लिख डालिए पर्सपिक्यूअस वर्ड के। लिखिएगा ये आप लोग लिखते चलिएगा, जितने भी सिनोनिम्स है सब लिख डालिए।
चलिए तो आगे देखते हैं अब इसका हम गाइस सेंटेंस के अंदर यूज कि सेंटेंस में ये किस तरह से आपके यूज लिए जाते हैं। तो सबसे पहला सेंटेंस देखते हैं हम, अच्छे से समझिएगा। ये कह रहा है with the teacher's mellow mood, ठीक है भाई, टीचर का जो एक तरह से शांत स्वभाव है या सरल जो स्वभाव है उसके तौर पर अगर हम देखें, she easily taught her class without having to raise her voice, ठीक है, वो आसानी से अपनी क्लास लेती है बिना अपनी आवाज को बढ़ाए हुए, ठीक है, due to her 20 years of teaching experience, किसके कारण? उसके 20 साल के Teaching Experience के कारण वो बिना अपनी आवाज को ऊँची करे, ठीक है, क्लास को लेती है शांति से। और इसी कारण, किस कारण से? टीचर का जो मेलो मूड है, मतलब शांत स्वभाव है। तो गाइस यहाँ मूड जो है ये पार्ट ऑफ स्पीच में एक नाउन निकल कर आता है और मेलो इसकी क्वालिटी है, तो ये पार्ट ऑफ स्पीच में क्या निकल कर आ रहा है आपके, एक एडजेक्टिव निकल कर आ रहा है। सेकंड सेंटेंस हम जब यहाँ देखते हैं तो लिखा हुआ है the salesman knew how to calm an irate customer, ठीक है, सेल्समैन जानता था कि किस तरह से एक इरेट कस्टमर का मतलब होता है, इरेट मतलब होता है चिड़चिड़ा है, बहुत ज्यादा एंगर को बोला जाता है, गुस्से को बोला जाता है आपके, ठीक है, कि किस तरह से एक इरेट कस्टमर को काम डाउन किया जाए due to his mellow voice, किसके कारण? उसकी मेलो वॉइस के कारण, मतलब उसकी जो एक मृदु आवाज है, एक शानदार आवाज है, जो कस्टमर के कानों में पड़ते ही बिल्कुल उसको क्या कर दे, काम डाउन कर दे, ठीक है। And understanding of how to deal with his encounter, और साथ ही साथ वो ये चीज अंडरस्टैंड भी कर रहा था कि इस तरह की परिस्थिति से, एनकाउंटर से किस तरह से डील किया जाए। तो यहाँ गाइस वॉइस एक नाउन है, और कैसी वॉइस, मेलो वॉइस, तो पार्ट ऑफ स्पीच में क्या निकल कर आ रहा है आपके, एक एडजेक्टिव निकल कर आ रहा है, ठीक है। चलिए थर्ड सेंटेंस देखते हैं। The audience had no problem understanding the presenter's perspicuous speech, ठीक है, ऑडियंस को कोई प्रॉब्लम नहीं हुई जो प्रेजेंट, प्रेजेंटर का जो एक स्पष्ट स्पीच था, क्लियरली एक्सप्रेस स्पीच जो था उसको समझने के अंदर। तो यहाँ मैं बात करूँ तो गाइस स्पीच एक नाउन है और उसकी क्वालिटी कैसी है, परस्पिक्यूअस उसकी क्वालिटी है, जो कि पार्ट ऑफ स्पीच में क्या निकल कर आ रहा है, एक एडजेक्टिव निकल कर आ रहा है। इसी तरह से नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं हम। While many people are confused by the terminology their doctors use, और बहुत से लोग जो होते हैं वो अक्सर क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है, उनके डॉक्टर्स जिस तरह की टर्मिनोलॉजी यूज लेते हैं। टर्मिनोलॉजी यूज होती है किसी फॉर्म को, रिटर्न फॉर्म को अगर हम समझाने की कोशिश करते हैं, कोई भी डॉक्टर की राइटिंग होती है जो टर्म्स लिखी जाती है जिसके अंदर उसे हम क्या कहते हैं, terminology. My physician Usage perspicuous words I can comprehend, ठीक है, मेरा जो फिजिशियन है वो क्या करता है, बिल्कुल स्पष्ट शब्द यूज लेता है, ऐसे शब्द जो क्लियरली एक्सप्रेस करे किसी चीज को। तो यहाँ पर गाइस वर्ड्स नाउन है और कैसे words, perspicuous, part of speech में एक ही क्या निकल कर आ रहा है आपके एडजेक्टिव। I can comprehend, जिसको मैं क्या कर सकता हूं, समझ सकता हूं। कॉम्प्रीहेंड वर्ड जो है ये आप लोगों को कराया हुआ है, ठीक है, और फ्रेज रिप्लेसमेंट की क्लास के अंदर मैंने आपको, अ, कल या परसों में ही बताया, मैं आपको बता देता हूं। जो फ्रेज रिप्लेसमेंट की हमारी क्लास होती है वो डेली बेसिस पे इवनिंग में 4:45 पे होती है, उसमें ये वर्ड आया था कॉम्प्रिहेंशन, और कॉम्प्रिहेंशन के साथ हम हमेशा कौन सा प्रेपोजिशन यूज लेते हैं, ऑफ यूज लेते हैं, ठीक है। तो जो बच्चा अभी तक ज्वाइन नहीं करा हो वो टेलीग्राम चैनल जो है मेरा इंग्लिश बाय अर्जुन सर, उसको आप सर्च कर लीजिएगा टेलीग्राम पर और ज्वाइन करिएगा, और वहां पर अच्छे वर्ड्स, मॉर्निंग में वोकेबलरी हमारी यहाँ से कवर हो ही रही है, प्रैक्टिस न्यू पैटर्न बेस्ड कोई चीजें है वो यहाँ से कवर हो रही है, और वहां से आप लोगों का फ्रेज रिप्लेसमेंट हो गया, एरर स्पॉटिंग के जो हो गए, नए नए कॉन्सेप्ट्स आपके वहां से कवर हो जाएंगे। तो चलिए आगे देखते हैं अब इनका हम एडिटोरियल यूजेज। तो एडिटोरियल के अंदर गाइस मेलो वर्ड जो था एक एडिटोरियल था आपके आई डे स्पीच, मतलब इंडिपेंडेंस डे, आई डे मतलब इंडिपेंडेंस डे पे जो स्पीच दिया गया था उसमें था ही मे साउंड मेलो, शायद हो सकता है कि उनका साउंड कैसा हो, बिल्कुल मधुर हो, ठीक है। तो क्वालिटी निकल कर आ रही है, तो यहां पर क्या होगा गाइस, ये पार्ट ऑफ स्पीच के अंदर एडजेक्टिव निकल कर आएगा। परहैप्स बिकॉज, शायद ऐसा इसलिए क्योंकि he has run out of enemies and with COVID-19 playing spoil sport, ठीक है, और उन्होंने अपने एनिमीज जो है उनको रन आउट कर दिया है एक तरह से, आ रही है बात समझ, वो सारे खत्म हो गए हैं, और कोविड नाइनटीन जो है उसका खेल के बिगड़ने के साथ, स्पॉइल स्पोर्ट मतलब खेल जो बिगड़ रहा है, hunger is a more powerful adversary, ठीक है, भूख जो है वो सबसे ज्यादा ताकतवर या शक्तिशाली उसकी क्या हो चुकी है, एडवर्सरी, मतलब कॉम्पिटिटर के तौर पर या विरोधी के तौर पर यूज लिया जाता है इस वर्ड को, ठीक है। तो यहाँ गाइज आपके मेलो एक एडजेक्टिव के तौर पर है। फिर उसके बाद एक आपके एडिटोरियल और था, an eviction in Sri Lanka this day that age, clear, the Hindu editorial. Eviction मतलब होता है किसी भी चीज का जो निष्कासन होता है, एक्सपेल को बोला जाता है आपके, ठीक है, उसके तौर पर इस वर्ड का यूज लिया जाता है। श्रीलंका के अंदर जो सिनारियो बना था आपके, उसके अकॉर्डिंग इसको यूज लिया गया है। तो यहाँ देखिए, after the end of the war in 2009, भाई 2009 के जो युद्ध था उसके खत्म होने के साथ ही उसके बाद the Muslim community began returning to the north gradually. भाई मुस्लिम कम्युनिटी जो थी वो नॉर्थ की तरफ वापस से क्या होना शुरू कर गई, रिटर्निंग करना शुरू कर दिया उसने ग्रेजुअली, मतलब धीरे धीरे। But the state had no perspicuous plan for their resettlement. Resettlement का मतलब होता है पुनर्वास, ठीक है, लेकिन स्टेट जो था, राज्य जो था, उसके पास कोई भी स्पष्ट प्लान नहीं था, ऑब्वियस प्लान नहीं था बिल्कुल भी। तो प्लान कैसा, परस्पिक्यूअस, तो पार्ट ऑफ स्पीच में एक एडजेक्टिव निकल कर आता है फॉर देयर रीसेटलमेंट, मतलब उन मुस्लिम कम्युनिटी के लिए, उनके पुनर्वास के लिए राज्य के पास क्या नहीं था, कोई भी स्पष्ट प्लान नहीं था, ऑब्वियस प्लान उनके पास नहीं था कि किस तरह से इनको रीसेटल किया जाए।
तो ये गाइज हम लोगों का जो था, ये दोनों वर्ड आपके एडिटोरियल में इस तरह से पूछे गए हैं, तो इन दोनों वर्ड के बारे में आपको कंप्लीट नॉलेज मिल चुकी है, तो इनको याद कर लीजिएगा अच्छे खासे तरीके से। अगर कोई डाउट्स हो किसी भी तरह से तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर अपने डाउट लिख दीजिएगा। तो चलिए guys, thank you so much, जय हिंद आप सभी को।